हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार में के अपकमिंग एपिसोड के बारे में और एक नई स्टोरी लाइन के बारे में जो कि सीरियल जल्द ही पकड़ने वाला है, वो भी ईशा मैम और शांतनु की रिटर्न के बाद। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सभी लोग सवाल पूछ रहे थे कि कहानी में सीरियल के मेकर्स ने बहुत कुछ ऐसा है जो अधूरा छोड़ दिया और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो सीरियल के मेकर्स ने इतनी क्विकली दिखाई कि देखकर सीरियल को ऐसा लग रहा है कि सीरियल के मेकर्स खुद कंफ्यूजन में हैं कि आखिरकार वो स्टोरी लाइन में दिखाना क्या चाहते हैं। एंड ऐसा लग रहा हो कि एक ही दिन पहले उन्होंने डिसाइड किया हो यार स्टोरी लाइन को चेंज करना है और एपिसोड उसी तरीके से बनाकर पेश कर दिया। अब देखिए यहां पर कॉलेज का चाहे वो एनुअल फेस्ट ही क्यों ना हो, कल्चरल फेस्ट क्यों ना हो, संस्कृति 2023 क्यों ना हो, मुझे तो नाम भी याद है, इसी के साथ ही प्रॉपर्टी का चक्कर क्यों ना हो जो कि बीच में सामने आया था, और इसी के साथ ही और भी तमाम ऐसी चीजें मौजूद है जो सीरियल के मेकर्स ने जो है बीच में ही अधूरी छोड़ दी और उसके बाद कहानी अचानक से शादी पे पहुंच गई। अब चलिए आपको बताता हूं, सबसे पहले तो मैं ये कि शांतनु और ईशा मैम जो है उनका रिटर्न कब तक हो सकता है। और देखो यार लगातार इस बारे में बता रहा हूं पर यह सवाल रुक नहीं रहा है, इसलिए हर वीडियो में मुझे लाना पड़ता है। और मैं आपको ऑलरेडी इस बारे में बता चुका हूं कि फिक्स तो बता ही नहीं सकते हैं फिलहाल कि वो आखिरकार कब आने वाले हैं, because जब तक कोई कैरेक्टर सेट पर नहीं पहुंच जाता भला कोई कैसे बताए कि कब तो सीरियल के मेकर्स उनको बुलाने का प्लान बना रहे हैं और कब उन्हों आकर जो है सीन शूट करना है। तो फिलहाल वो सेट से दूरी बनाए हुए हैं, तो ऐसे में फिलहाल तो उनके आने की कोई गुंजाइश नजर नहीं आती है, एक दो सप्ताह तो बिल्कुल भी नहीं। अगर उसके बाद वो रिटर्न आते हैं तो देखो यहां पर सभी की पावर हो जाएगी टोटली डबल, क्योंकि यहां पर भोसले परिवार के अंदर एक भी ऐसा शख्स नहीं है जो कि सभी के सपोर्ट कर पाए। यहां पर शिखा, अश्मिता और अनवी जैसे कुछ कैरेक्टर्स हैं जो कि सभी का साथ देना चाहते हैं, पर उनके घर में सुनने वाला कोई भी नहीं है। ऐसे में शांतनु ही वो किरदार होने वाला है जो कि ईशान के बाद सभी की दूसरी आवाज बनेगा। अब देखो इस ट्रैक के ऊपर हम लोग चलेंगे, पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं अपकमिंग एपिसोड के बारे में। देखो लेकिन क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग हैं ना ये अपकमिंग एपिसोड के लिए यहाँ पर मौजूद होंगे, क्योंकि आने वाली स्टोरी लाइन जो एक दो महीने बाद आएगी उसको जानने में कुछ लोगों का इंटरेस्ट बहुत ज्यादा होता है, पर बहुत सारे लोग सिर्फ आने वाले एपिसोड के बारे में जानना चाहते हैं। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं कि दुर्वा आकर घर पर ऐसा बताने वाली है, इस तरीके से बताने वाली है कि यशवंत को, अक्का साहेब को, सबको लगने वाला है कि सभी ने जानबूझकर इंस्टीट्यूशन में जाकर जो है ढिंडोरा पीट दिया है कि उसकी शादी कॉलेज के मैनेजिंग डायरेक्टर से हो गई है और अब उससे नॉर्मल बच्चे दूरी बनाकर रखें तो वही बेहतर होगा। अब यहां पर दुर्वा ने तो ये सारी चीजें बता दी और दुर्वा से तो हम एक्सपेक्टेशन भी यही रखते हैं कि वो विलन वाला काम करेगी, लेकिन जो यहां पर नव्या और जो बाकी दोस्त दिखाए गए हैं सभी के, वो इस तरीके से क्यों रिएक्ट कर रहे हैं कि अरे मैम साहब आप आ गई हैं, अरे आप तो बड़े लोग हैं, ऐसे कौन से दोस्त करते हैं भाई। बहुत सारे मतलब मेरे खुद के ऐसे दोस्त हैं जिनके मतलब आप फैमिली बैकग्राउंड पर जाएं तो बहुत डिफरेंसेस होते हैं, पर दोस्ती के बीच में कभी वो डिफरेंस नहीं आया आज तक। और आपके साथ भी ऐसा होगा, आपके दोस्त के भी फैमिली बैकग्राउंड्स में बहुत सारे दोस्त होते हैं, सबके अलग अलग फैमिली बैकग्राउंड होते हैं, किसकी स्थिति अच्छी होती है किसी की नहीं होती, कि कोई मिडिल क्लास होता है कोई बहुत अपर क्लास होता है, लेकिन दोस्ती सभी की एकदम बराबर होती है। बेइज्जती हो रही होती है तो उसकी भी होगी तो इसकी भी होगी, सब बारी बारी होता रहता है और दोस्ती के बीच में ऐसा कुछ नहीं आता। पर वो कहते हैं ना कि बुरे समय पर हर कोई साथ छोड़कर चले जाता है, और सभी के दोस्तों ने भी यही साबित कर दिया कि वो यहां पर जो है पूरी तरीके से, मुझे तो समझ ही नहीं आया उनके पास रीजन क्या था, उन्हें तो खुश होना चाहिए था, because जब ईशान जब सपोर्ट करता था सभी का तो वो लोग ही बहुत खुश होते थे कि देख सभी ईशान सर तेरा सपोर्ट कर रहे हैं। और आज जब उनकी कहानी पूरी हो गई तो ऐसे लग रहा था कि शायद उनको वो शादी वादी करनी होगी। वेल यहाँ पर आगे बढ़ेंगे हम कहानी की और, तो अक्का साहेब और यशवंत को लगने वाला है कि सभी ने जो है सारा ढिंडोरा पीटा है कॉलेज में जाकर। सभी घर पर आकर एक्सप्लेन करने वाली है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया और आप लोग मुझे कॉलेज जाने से नहीं रोक सकते हैं, मैं इस घर में जरूर रह रही हूं आप लोगों की इज्जत के कारण, पर इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अपने सपनों को छोड़ दूंगी। यहां पर ईशान जो है वो कहने वाला कि सभी तुम बताओ आखिरकार हुआ क्या था। तो सभी एक्सप्लेन करने वाली ईशान को कि ऐसी ऐसी बात थी और ये मैंने खबर नहीं फैलाई बल्कि आपकी खुद की प्यारी बहन दूरवा ने जाकर ढिंडोरा पीटा है कि हम लोगों की शादी हो गई है, मैंने तो जिक्र भी नहीं किया था। ऐसे में यहां पर ईशान सभी घर वालों के अगेंस्ट जाते हुए, चाहे उसके अगले सीन में ही सही, लेकिन यहां पर सभी का फुल टू सपोर्ट करते हुए नजर आएगा और कहेगा कि सभी सच बोल रही है और ये सारी गलती इस दूर्वा की है और इस दूर्वा ने जो है इंस्टीट्यूशन में आकर जाकर जो है सभी को ये बताया कि हमारी शादी हो चुकी है और उसने सभी पर उल्टे सीधे आरोप फिर से लगाए। यानी कि ये कहें कि पूरी तरीके से ईशान जब सभी का सपोर्ट करने वाला है तो अक्का साहिब सोचने वाली है अरे मोरी मैया ये क्या देख लिया, और यहां पर उनकी चाल और साजिशों का दौर जो है वो शुरू होते हुए नजर आएगा। एंड यहां पर आज के एपिसोड में जो है रीवा का लुक देखने के बाद मुझे तो पत्र लेखा की झलकें देखने को मिल गई भाई, और मेरा डर बढ़ गया कि यहां पर कहानी कहीं ना कहीं वहां पर जा तो रही है। अब देखो यहां पर शांतनु जब भी आने वाला है ना, तो मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा था कि प्रॉपर्टी का चक्कर जरूर शुरू होगा, because यहां पर यशवंत को, निशिकांत को और अक्का साहेब को जो है किसी भी तरीके से सभी से और मेरा मतलब शांतनु से प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है, उन्हें प्रॉब्लम थी अब तक ईशा से, लेकिन ईशा को उन्होंने चाल और साजिशें और बाकी चीजें कर कर जो है भोसले परिवार से भगा दिया था। लेकिन जब सभी का वो सपोर्ट करने वाले हैं तो सभी की पावर हो जाने वाली है एकदम डबल, तो उन्हें डर सताने वाला है कि यार कहीं पर ये लोग हावी ना हो जाए और घर के कुछ पुराने राज ना खुल जाए, because आपको ही पता है कि वो 20 साल वाली वसीयत का राज तो आज तक अधूरा है। ये तो मतलब दूर दूर तक कोई प्रिडिक्शन भी नहीं लगा सकता कि ये कौन सी वो थी कि भाई क्या किया जाए। मतलब यशवंत और निशिकांत और शांतनु के पिताजी की एक प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट्स थे, मैं आपको बता देता हूँ अगर आपको याद ना हो तो, उसकी शर्त ये थी कि अगर 20 साल पहले उसको खोल लेते हैं तो वो मान्य नहीं होगी, लेकिन अगर 20 साल के बाद जब सब सेटल हो जाएंगे उसके बाद अगर खोलेंगे तो प्रॉपर्टी को लेकर किसके पास कितना हिस्सा जाएगा ये उस विल में लिखा हुआ था और वो आगे जाकर हमें देखने को मिलेगी। लेकिन उस समय पर जो है यशवंत और निशिकांत पूरी तरीके से शांतनु और सवी के अगेंस्ट हो जाएंगे और सवी ही वो शख्स होने वाली है जो कि उन्हें उनका हक दिलाते हुए नजर आएगी। ऑल ओवर यहां पर आपको आने वाले एपिसोड के बारे में काफी कुछ जानकारी मिल गई होगी कैसा होने वाला है। मैं एक्साइटेड हूं यहां पर ईशान का वो सपोर्ट देखने के लिए जो कि वो सभी का घर वालों के अगेंस्ट जाकर कर करने वाला है और दूर्वा को भी काफी कुछ सुनने को मिलेगा। ऑल ओवर आप लोग अपने ओपिनियन जो है शेयर कर सकते हैं मेरे साथ, instagram पर भी सपोर्ट कर सकते हैं आप लोग मुझे। लिंक डिस्क्रिप्शन में यूजर नेम भी नजर आ रहा है, कर दो यार सपोर्ट, एक बटन तो क्लिक करना है। कोई भी सवाल है शेयर कर सकते हैं, instagram पर सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऑल न्यू एपिसोड की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।